तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने आपको बेस बताया था कि कुछ भी अगर आपने उसको स्टडी करना है, फॉर एग्जांपल रेमेडी को, जैसे मैंने बताया था कि आप उसके एलिमेंट को अंडरस्टैंड करो, वो नेचर में कैसे एग्जिस्ट करता है वो अंडरस्टैंड करो, फिर उसका कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, फिर <laughs> उसकी हर ऐसी चीज जो कांस्टेंट है, फिर उसमें जो अनकॉमन है जिसे की नोट कहते हैं, फिर उसका क्लिनिकल, फिर उसकी ऑर्गन इन्फिनिटी, राइट, उसके रिलेशनशिप्स, उसकी मेंटल स्टेट, ये सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट है ओवरऑल, राइट। तो इसके एलिमेंट को अभी टच नहीं करते हैं क्योंकि इसके एलिमेंट की अंडरस्टैंडिंग से इसकी सारी की सारी मेंटल स्टेट कनेक्टेड है। सो हम इसकी Natrum Sulph की स्टार्ट वहां से नहीं करते हैं, इसको इसको स्टार्ट हम करते हैं इसके कॉन्स्टिट्यूशन से। तो जैसे कोमल तूने आपने बताया कि इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन है, राइट। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन। हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप में ही साइकोटिक है। अगर आप उसको पढ़ोगे, मुझे नाम नहीं याद आ रहा जिन्होंने ये दिए हैं, स्किप कर गया एकदम से। सो हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? हाइड्रो मीन्स वाटर, जिनॉइड मतलब जहां भी वाटर इफेक्ट करेगा इसमें, राइट, वो सारी रेमेडीज हाइड्रोजनाइड में काउंट करेंगे। जैसे डलकामारा भी है, Natrum Sulph है, अर्जेंटम नाइट्रिकम है, थूजा है, ऐसी सारी रेमेडीज हैं, कितनी सारी रेमेडीज हैं जो हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन में फॉल करती हैं। मेनली साइकोटिक रेमेडीज होती हैं ये। और इसमें क्या रहेगा, पानी हर तरह से इफेक्ट करेगा इन रेमेडीज को। और पानी कहाँ से इफेक्ट कर सकता है सोचो, हर चीज को चैनलाइज करने की कोशिश करो। पानी बाहर भी हो सकता है, पानी अंदर भी हो सकता है। तो जब बाहर का पानी है वो उसको इफेक्ट करेगा, जैसे बारिश का पानी इफेक्ट करेगा, वेदर इफेक्ट करेगा इसको, राइट। इतना ज्यादा कि फॉर एग्जाम्पल अगर बाहर बारिश हो रही है तो भी ये इफेक्टेड हो जाएगा, ये इतनी स्ट्रांग होएगा। यहाँ पर देखो, अगर डलकामारा भी हमने पढ़ा है वेट एग्रावेट, पर डलकामारा कोल्ड से भी एग्रावेट होएगा, राइट। पर स्पेसिफिकली जैसे अभी इस रेमेडी में हम पढ़ेंगे, ये कोल्ड से एग्रावेट नहीं होएगा, ये वेट से एग्रावेट होएगा। तो अगर ड्राई वेदर है, आइदर कोल्ड आइदर वार्म, कोई इशू नहीं है Natrum Sulph को, पर Natrum Sulph को प्रॉब्लम वेट से है, राइट। ऐसे ही कोई भी फूड है जिसमें पानी ज्यादा है, जैसे melon, watermelon, cucumber, right, fish, ये सारी चीजें ये इसको एग्रेवेट करेंगे। कोई भी प्लांट ऐसा है जो पानी के पास ग्रो कर रहा है, इसको प्रॉब्लम आएगी, राइट। नियर वाटर अगर ग्रो करे, अगर आप रूब्रिक भी देखोगे, ये रूब्रिक भी प्रेजेंट है फूड एंड ड्रिंक्स में, जाके देखना आप, all the plants which grow near water, right, single remedy natrum sulph इसमें आएगी। और फॉर एग्जाम्पल अगर ये समुंदर के पास भी रहेगा, राइट, तो भी इसको इफेक्टेड होएगा, मेडोराइनम यहाँ पर साथ में आएगी।
पर यही पानी, अंदर का पानी भी इसको इफेक्ट करेगा। अब अंदर का पानी देखो कैसे हो सकता है। एक बार कोचर सर ने एक टिप दी थी, वो कह रहे थे कि किडनी के केसेस में अगर जब किडनी का केस स्टक हो जाए और वो रिस्पॉन्ड ना करे टू द मेडिसिन जो आप दे रहे हो उस मेडिसिन को रिस्पॉन्ड ना करे, तो आपको क्या करना चाहिए। वो कह रहे थे उस कंडीशन में, वो कह रहे थे उस कंडीशन में आप इंटरकरंट Natrum Sulph की डोज दो। अब उस टाइम पे हमारे माइंड में कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज फिक्स थी, मेरे, हम सोचते हैं ये क्या बात हुई, पर ये लॉजिकल है क्योंकि इस समय बाहर पानी नहीं है, शरीर के अंदर ही पानी है। तो हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन अंदर ही बना पड़ा है, पूरा का पूरा पानी बना पड़ा है और वो एग्रावेट हो रहा है। सो उस कंडीशन में ये रेमेडी बहुत हेल्पफुल होएगी, राइट। सो ऐसे भी आप इसको यूज कर सकते हो। ये इनसाइड वाटर है, फॉर एग्जांपल उडीमा का केसेस है, उडीमा है बहुत ज्यादा, उसमें वाटर बॉडी रिटेन कर रही है सीआरएफ में, उस कंडीशन में ये रेमेडी का एक्शन बहुत अच्छा आ जाएगा। सो इसको जो वेट वेदर है वो एग्रावेट करेगा, राइट। ये कैन नॉट बियर। पर ड्राई कोल्ड वेदर, यहाँ पर ये फर्क हो जाएगा। अगर ड्राई कोल्ड और हॉट है इसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, वहां पर डलकामारा को प्रॉब्लम आएगी। सो डलकामारा को प्रॉब्लम वेट से भी आएगी और कोल्ड से भी आएगी, इसीलिए dulcamara is a remedy for change of weather. तो हम, हमने क्या डिस्कस किया था, जहां पर वेदर चेंज नहीं होती है तो डलकामारा इतनी इंडिकेटेड नहीं होती अगर वो स्टेबल है, राइट। पर यहाँ पर ऐसा नहीं है। अब देखो ये यहाँ तक सीमित नहीं है। मैं हमेशा कहता हूं, मैंने लास्ट भी एग्जांपल दिया था, ड्रीम्स जरूर देखा करो। ड्रीम्स डीपर परसेप्शन है, एक्सपीरियंस है सब्सटेंस का, राइट। जैसे देखो आप सीपिया में, आप पढ़ना सीपिया में ड्रीम्स है, ड्रीम डेंजर व्हेन ऐसे करके है, मुझे एग्जैक्टली माइंड में नहीं आ रहा, danger when run backward, right. अब देखो ऐसा कभी भी नहीं होता है कि मेरे सामने कोई डेंजर आएगा तो मैं उल्टा भागना शुरू कर दूंगा, पर देखो सी-, जो सीपिया कटल फिश है वो कटल फिश इंक छोड़ के उल्टी भागती है, तो उसका जो सब्सटेंस का एक्सप्रेशन है उसके ड्रीम में आया हुआ है। यहाँ भी देखो ड्रीम्स क्या है, dreams of danger from water, और एक बहुत स्पेसिफिक ड्रीम है, dream daughter in water and she is crying for help. आप देखना सिंगल रेमेडी है natrum sulph. So dreams के danger of water, so issue of water इतना डीपर है उसमें, राइट। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा याद रखना है इसको, हाइड्रोजनाइड कॉन्स्टिट्यूशन को, इसको कभी भूलना मत। सेकंड इसका देखो क्या बच्चे,
सर ये रिपीट करना। सर Natrum Sulph का ड्रीम।
इसको ड्रीम में क्या आता है, इसका ड्रीम ये कनेक्टेड है इसकी मेंटल स्टेट के साथ भी, पर इशू ऑफ वाटर है इसमें। जैसे इसमें dreams of water, danger in water के ड्रीम्स है, इसमें ड्रीम्स है कि मेरी बेटी पानी में चली गई और बहुत जोर से चिल्ला रही है, राइट। इसमें ये ड्रीम्स हैं। तो ये कनेक्ट करने के लिए कि जो इशू है वो इशू एक सीमित नहीं है फिजिकल तक, वो मेंटल तक गया हुआ है, डीपर वो भी मेंटल, क्योंकि ड्रीम्स आर परसेप्शंस, तो डीपर तक गया हुआ है।
तो इसका मतलब कि इस चीज को हम इस रेमेडी में बहुत इंपॉर्टेंस देंगे, ये प्राइम इंपॉर्टेंट सिम्टम बन जाएगा हाइड्रोजनाइट कॉन्स्टिट्यूशन। इसको अब ऐसे कह सकते हो कि this is not a part of a periphery of a remedy, this is a part of a centre of a remedy, core of a remedy. तो इसको आप याद रखोगे, राइट? क्लियर है? सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें Natrum sulph में, इसके कॉन्स्टिट्यूशन में, वो है इसका बिलियस कॉन्स्टिट्यूशन। बिलियस मतलब आप सबको पता होगा, दो तरह से बिलियस को एक्सप्रेस करते हैं। एक जहां पर लिवर इन्वॉल्व है, राइट, हम कहते हैं ना बिलियस कॉन्स्टिट्यूशन, जैसे कौन सी, कितनी सारी रेमेडी है देखो, podophyllum, nux vomica, China, chelidonium, carduus, bryonia, ये सारी रेमेडी बिलियस रेमेडी है। और इसमें क्या होता है कि लिवर इन्वॉल्व है, पर बिलियस का अकेला अगर आप गूगल में देखोगे, अकेला मतलब लिवर नहीं है, साथ में क्या है, इरिटेबल क्रॉस एंग्री पीविश जो नेचर होती है वहां पर भी, ये दोनों चीजें को बिलियस कहा जाता है, राइट। तो यहां भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये बिलियस कॉन्स्टिट्यूशन है। और इसीलिए अगर आप देखोगे ना, एक रूब्रिक है, आप जाके देखो, सर्च करो, लिखो इसको, jaundice followed by a violent anger. Jaundice होएगा पेशेंट को आफ्टर वायलेंट एंगर। एंगर और वायलेंस दोनों का कनेक्शन है इसमें। इरिटेबिलिटी आएगी, उसके बाद लिवर के सिम्टम्स आएंगे, राइट। अग्रेशन आएगा, उसके बाद लिवर के सिम्टम्स आएंगे। तो इसीलिए ये आईबीएस में भी यूज होती है रेमेडी, राइट। सो इसमें एक, हेलो, हाँ, सो इसमें अपने म्यूट कर लो माइक। सो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा suffering from the liver diseases, right. पर लिवर डिजीजेस कैसी, ये नहीं है कि सिरोसिस हो जाएगा। देखो बिलियस में क्या है, बाइल की बात हो रही है, तो इसमें क्या होएगा, एक्सेसिव बाइल, राइट। अगर एक्सेसिव बाइल प्रोडक्शन हो रही है तो ये जो टेम्परामेंट है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये एक्सप्रेस करेगा बॉडी में। अब वो एक्सेसिव बाइल क्यों हो सकता है, देखो वो सिंपल है कि सर्जरी हो सकती है गॉल ब्लैडर की, अब बाइल कलेक्ट नहीं हो रहा, वो सीधा इंटेस्टाइन में जा रहा है। पेनक्रियाटिक डिजीज में हो सकता है, सीलिएक डिजीज में हो सकता है। तो इसमें क्या होएगा, जो बाइल का लेवल है वो इंक्रीज हो जाएगा। और यहां से क्या होगा, जब बाइल का लेवल इंक्रीज हो जाता है तो क्या होता है, सोच के देखो, अगर आप फिजियोलॉजी या पैथोलॉजी पढ़ो, जब बाइल बढ़ जाता है तो वो क्या करता है, इंटेस्टाइनल मूवमेंट बढ़ा देता है, specially in the colon, right. तो जब intestinal movement in the colon, जो कोलन में इंक्रीज हो जाती है, इसमें specifically right side of colon है, जब वो इंक्रीज हो जाएगी तो वो क्या होएगा, डायरिया, वहां पर डायरिया हो जाएगा। और इसको क्या कहते हैं, bilious diarrhoea. So this is the keynote remedy for bilious diarrhoea. आप रिपर्टरी में सर्च करो बिलियस डायरिया, आपको ये रेमेडी Natrum Sulph मिलेगी वहां पर, because it is a very very good remedy for bilious diarrhoea. जहां पर डायरिया क्यों हो रहा है, ड्यू टू एक्सेसिव बाइल के कारण, क्योंकि बाइल ज्यादा है तो बाइल मोटेलिटी बढ़ाता है और सिक्रीशन बताता है। और उसके कारण होता क्या है, देखो उसके कारण क्या होएगा, गैस कलेक्शन, ध्यान से सुनना, जब बाइल बढ़ता है तो उसके कारण गैस बनती है, राइट, सडन अर्जिंग होती है और क्रैम्प्स आते हैं। और स्टूल कैसा होता है? जब भी बाइल ज्यादा होएगी तो स्टूल कैसा होएगा? स्टूल स्टिकी स्टूल हो जाएगा, डिफिकल्ट टू वॉश, ग्रीनिश हो जाएगा और ऑफेंसिव हो जाएगा। यही इसके सिम्टम्स हैं। तो इसके सिम्टम्स को रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। ये सिम्टम इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इसमें बाइल ज्यादा आ रहा है। तो जब भी बाइल ज्यादा होगी, इसलिए पैनक्रेटिक डिजीजेस में कई बार स्टूल स्टिकी हो जाते हैं। जब आप अल्कलाइन वो कराओगे, अल्कलाइन फॉस्फेटेज कह रहा हूँ, सीरम अमाइलेज तो बड़ा होता है, तो पेशेंट से पूछोगे स्टूल स्टिकी होते हैं वहां पर। तो उस कंडीशन में ये रेमेडी बहुत हेल्पफुल है, बहुत हेल्पफुल है अलॉन्ग विद अदर रेमेडीज। आप उसकी जो बाकी की चीजों भी देखोगे ये बहुत हेल्पफुल है। और इसीलिए, इसीलिए अगर आप केंट पढ़ोगे, केंट ने देखो क्या लिखा होगा, केंट ने लिखा हुआ है कि natrum sulph is a natural solvent, it is a natural solvent for gall bladder stones. क्यों? क्योंकि ये बाइल के इनबैलेंस को करेक्ट करता है। तो आप इसको ऐसे यूज कर सकते हो, राइट। अगर आप देखो केंट में जाके, इसलिए कहता हूँ केंट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको पढ़ा करो। अब सोच के देखो, अगर ये सिचुएशन है, आप अकेली मेडिसिन दे रहे हो, मेडिसिन के साथ तो ठीक होएगा, पर आपको कुछ ना कुछ डाइटरी चेंजेस भी लेके आनी पड़ेंगी। इस कंडीशन में जब मूवमेंट ज्यादा है, गैस ज्यादा बन रही है, सडन अर्जिंग है, क्रैम्प्स है, तो आप सोच के देखो <coughs> जितने भी स्टार्ची फूड्स हैं वो और कॉम्प्लिकेट करेंगे, वो और गैस बनाएंगे, राइट, वो और डाइजेशन को डिस्टर्ब करेंगे। और इसीलिए Natrum Sulph की अगर आप पढ़ोगे, स्टार्ची फूड एग्रावेट है, वो इसी के कारण है स्टार्ची फूड एग्रावेट। तो आप मेडिसिन दोगे वो करेक्ट होएगा, राइट, पर उसके साथ डाइटरी अंडरस्टैंडिंग भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप अपने पेशेंट को रेकमेंड कर सकते हो, जो मैं नॉर्मली रेकमेंड करता हूँ, that is about the resistant starch. आप टर्म सर्च करना, रेजिस्टेंट स्टार्च, राइट। ये बिल्कुल वही राइस है, वही पोटैटो है, वही बीन्स है, वही पास्ता है, राइट। पर इसको करना क्या है, बना के फ्रिज में रखना है, बारह घंटे रात फ्रिज में पड़े रहेंगे। मेरे फ्रेंड है डॉक्टर दीप्ति चंडीगढ़ में, वो मेरी डाइट मैनेज करते हैं सारी। तो उन्होंने जब मुझे पहली बार बताया कि अगर तेरे को चावल अच्छे लगते हैं, बीइंग डायबिटिक तूने अगर नहीं खाने तो ये काम किया कर, चावल रात को फ्रिज में रख दिया कर, सुबह खाया कर। और मुझे लॉजिक ना समझ आए और ना ही मेरे दूसरे को समझ आया कि यार ये क्या बात हुई। पर जब इसको अंडरस्टैंड किया था तो पता लगा कि अच्छा ये बेसिकली क्या है, ये उसकी कंपोजिशन चेंज हो जाती है, राइट। और उस वो एक उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम हो जाता है इतना करने से। दूसरा क्या होता है, उसमें फाइबर्स बढ़ जाते हैं, टेन टाइम्स इंक्रीज हो जाते हैं, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है डाइट भी बतानी उसको। और इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि स्टार्च एग्रावेट करेगा, और अगर आप स्टार्च की जगह उसको रेजिस्टेंट स्टार्च पर ले आओगे वो बेड से भी बेटर हो जाएगा बिफोर मेडिसिन, राइट। और रेजिस्टेंट स्टार्च में और भी यूज कर सकते हो आप, green banana, green banana is a very good for resistant starch, उसमें आप यूज कर सकते हो।
उस कंडीशन में आप इसको यूज करते हो। देखो बनाना के जो कलर है, अलग अलग कलर अलग अलग फॉर्मेशन देते हैं। जब ग्रीन होएगा थोड़ा सा कच्चा होता है तो वो रेजिस्टेंट स्टार्च देता है, पर जैसे ही वो पूरा पक जाएगा वो प्योर शुगर है फ्रक्टोज, राइट, वो हेल्प नहीं करेगा। तो यहाँ पर इसको अंडरस्टैंड करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड इज जो बिलियस कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसका, right. So first hydrogenite, second is bilious. उसके बाद जो थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन ही इंपॉर्टेंट है वो है इसका साइकोटिक। साइकोसिस इसमें बहुत स्ट्रांग है, राइट। हाइड्रोजनाइट में जैसे आपके क्या, hydrogenite and sycosis go hand by hand, वो साथ साथ चलते हैं। तो यहाँ पर साइकोटिक कॉन्स्टिट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो अगर साइकोटिक होएगा तो क्या होएगा, इसमें भी रट्टा मारने की जरूरत नहीं, उसमें वॉट्स होने वाले हैं, राइट। उसके डिस्चार्जेस थिक होने वाले हैं, उसके डिस्चार्जेस येलो एंड ग्रीन होने वाले हैं, राइट। अगर कुछ भी कंडीशन होएगी वहां पर डिस्चार्जेस ऐसे होंगे, थिक होएंगे, येलो ग्रीन डिस्चार्जेस होएंगे। तो इस रेमेडी में ऐसा क्या है, राइट। अस्थमा होएगा, देखो, राइट, अस्थमा हो जाएगा, निमोनिया होएगा, ये सारी चीजें होंगी। सो इस रेमेडी में साइकोसिस में क्या है, पहले तो वही है वॉट्स, इसमें हम वॉट्स देखेंगे और specially warts and chancres after gonorrhoea, अगर वो है तो ये हंड्रेड परसेंट आप इस रेमेडी को प्रिस्क्राइब कर सकते हो, राइट। पर हमें करेक्टरिस्टिक नहीं भूलना है। करेक्टरिस्टिक क्या है इसका, इसके वॉट्स जो होंगे वो पेनलेस होंगे। थूजा और मर्क के जो वॉट्स शैंकर्स होंगे पेनफुल होते हैं, पर ये पेनलेस होंगे, ये हमने याद रखना। डिस्चार्जेस इसके ग्रीन एंड येलो होने वाले हैं। और इसकी टंग कैसे होने वाली है, ग्रीनिश ब्राउन। अगर टंग ग्रीनिश ब्राउन है और टेस्ट बिटर है, ये इस रेमेडी का की नोट फीचर है, की नोट फीचर। अगर सिर्फ ग्रीन है तो कैप्सिकम है, पर अगर ग्रीनिश ब्राउन कोटिंग है तो ये इसका टिपिकल सिम्टम है। वही डर्टी टंग होएगी, बहुत ज्यादा भरी हुई साइकोसिस के कारण, और ग्रीनिश ब्राउन कोटिंग होएगी specially base of a tongue, right. और साथ में क्या आएगा, टंग के ऊपर छोटे छोटे दाने वेसिकल्स बन जाएंगे और ऊपर पैलेट के ऊपर भी इसके वेसिकल्स बन जाएंगे। ये इसका करेक्टरिस्टिक फीचर है, राइट। और इसकी आईज इन्वॉल्व होती है इसमें Natrum Sulph. आईज भी देखो अगर इन्वॉल्व होंगी, अगर सपोज आ गए आपके पेपर में कि आईज ऑफ Natrum Sulph, तो आपने नहीं पढ़ी हुई, तो अगर आप इसको अंडरस्टैंड करोगे तो क्या हो सकता है कि हाँ अगर ये आई इन्वॉल्व होएगी तो साइकोटिक होएगी। तो अगर साइकोटिक होएगी इसका मतलब आफ्टर गनोरिया हम लिख सकते हैं कि आफ्टर गनोरिया अगर है तो Natrum Sulph हो सकती है। अगर साइकोटिक है तो सिंपल इन्फ्लामेटरी नहीं होएगी, ये ग्रेनुलर होएगी, ग्रेनुलेशन बनी होएगी, तो ये ग्रेनुलर लिड्स हो जाएंगे। और क्या होएगा उसमें स्वेलिंग होएगी, सुबह उठते हुए एग्लूटिनेशन होएगी, राइट। तो यही सारे सिम्टम है Natrum Sulph के। सो अगर नहीं भी पता तो भी आ जाएगा।
ऐसे ही सपोज आ जाए साइकोटिक निमोनिया, तो वो क्या होएगा, ऐसे ही होएगा, थिक डिस्चार्जेस होएँगे, येलो ग्रीन डिस्चार्जेस होएँगे। बस आपने याद क्या रखना है, उसकी स्पेसिफिसिटी। तो इसकी स्पेसिफिसिटी क्या है, लेफ्ट लोअर ये जो एरिया है यहाँ पर इसके पेन होएगी बहुत ज्यादा, इतनी पेन, इतनी पेन कि ये इसको होल्ड करके रखेगा खांसी करते हुए, आर्निका ब्राइनिया जैसे ये खांसी नहीं कर सकता। इसलिए रेमेडीज देखना, cough painful, hold the chest with the both hands while coughing. अब रूब्रिक देखो उसमें ये पड़ी होगी, ये ऐसे होल्ड करके रखेगा उसको, ये बियर नहीं कर सकता। ब्राइनिया में भी यही सिम्टम है, Natrum Sulph में भी यही सिम्टम है। देखो फर्क क्या है मायाज्म का, ब्राइनिया में क्या है, ब्राइनिया और साइकोसिस, इसमें साइकोसिस है तो इसमें क्या होएगा, जो इसकी जो कफ होएगी वो इसकी लूज कफ होने वाली है जिसमें ग्रीन येलो स्पूटम होएगा। ब्राइनिया में ड्राई होएगी, राइट। तो यहाँ पर ब्राइनिया और साथ में Natrum Sulph, अगर यहाँ पर आ गया काली कार्ब, मर्कसॉल एंड चेलिडोनियम। ऐसे आपने इसको याद करना है रिलेशन में। तो अगर आप ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन, इसको कॉन्स्टिट्यूशन को अंडरस्टैंड करोगे तो वो इसको सारा का सारा आपको ओवरऑल समझ आ जाएगा कि कैसे करना है इसको। यहाँ तक क्लियर है, किसी को डाउट कोई
सर एक बार रिपीट करना वो ब्राइनिया और Natrum Sulph की कफ।
है? हाँ, देखो इसमें क्या रहता है, इसमें जब भी कफ होएगी इसको, it is a very good remedy for sycotic pneumonia. आप देखोगे साइकोटिक निमोनिया, साइकोटिक इसीलिए कह रहे हैं after gonorrhoea along with that उसके थिक डिस्चार्जेस और ये इन्फ्लामेटरी स्टेट आएगी, यहाँ पर थिक हो जाएगा प्लूरा, वो इतना पेनफुल होएगा कि उसको यहाँ पर होल्ड करके रखना पड़ेगा खांसी करने वक्त, अगर होल्ड नहीं करेगा तो बहुत मुश्किल। ब्राइनिया भी ऐसे होल्ड करता है, आर्निका भी ऐसे होल्ड करता है और रेमेडीज भी हैं। पर इसमें क्या है, ब्राइनिया की कफ ड्राई होएगी, इसकी कफ लूज होएगी। बीइंग ए साइकोसिस इसमें ये सिम्टम आएगा, इसकी लूज आएगी जो कफ आएगी, डिस्चार्जेस होएँगे क्योंकि उसमें, पर उसमें नहीं होएँगे। ऐसे अगर राइट से होएगा, काली कार्ब, चेलिडोनियम, मर्कसॉल एक बार कंफर्म करना, निकोलम भी है शायद इसमें, राइट। अगर यहाँ इस जगह होएगी इसको होल्ड करेगा और साथ में ये आ जाएगा। सो Natrum Sulph ब्राइनिया, यहाँ पर वही आ जाएगी काली कार्ब, निकोलम से चेलिडोनियम। तो ऐसे हम इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, राइट। उसके बाद इसके साइकोसिस में जो पार्ट है इसका अस्थमा, जो इसका अस्थमा है वो भी साइकोटिक होएगा, मतलब गोनोरिया के बाद। So asthma after suppressed gonorrhoea ये हेड रेमेडी है उसमें, along with medorrhinum, silicea and thuja. और अगर केंट को पढ़ोगे तो वो क्या कहते हैं कि अस्थमा मोस्टली साइकोटिक होता है और Natrum Sulph उसकी बहुत अच्छी रेमेडी है उस कंडीशन में जो हेल्प करेगी उसको। तो ऐसे आप इसके कॉन्स्टिट्यूशन को याद कर सकते हो कि ये, ये इसका कॉन्स्टिट्यूशन है, राइट। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद अब हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन क्लियर हो गया रेमेडी का। अब आएगा कि इसमें फॉर एग्जांपल ऐसी क्या चीज है जो कांस्टेंट है।
तो जब भी आप materia medica पढ़ते हो, जहां कोई भी डिफरेंट materia medica पढ़ते हो, देखा करो डिफरेंट डिफरेंट मटीरिया में क्या चीज है जो सबने लिखी हुई है, वो उस रेमेडी की सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। और इसमें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं क्या कांस्टेंट होएगा, क्योंकि कांस्टेंट हाइड्रोजनाइट कॉन्स्टिट्यूशन है तो इसकी डैम्पनेस और दूसरी इसकी इंजरी, ये दो पार्ट हैं जो आपने कभी भूलने ही नहीं। तो आपको कुछ भी आ जाए, कुछ भी आ जाए एग्जाम में, या इन केस पेशेंट एक्सप्रेस कर रहा है, अगर उसका रिलेशनशिप डैम्पनेस के साथ है या ये रेमेडी आपने सोचनी है, अगर उसका रिलेशनशिप इंजरी के साथ है तो आपने ये रेमेडी सोचनी है। बस आपको उसकी पिकुलैरिटीज पढ़ी होनी चाहिए। और आपको ये भी याद रखना है कि ये जरूरी नहीं है कि ये गीला होगा तो ही प्रॉब्लम होएगी। जैसे रस्टॉक्स में पढ़ते हैं, रस्टॉक्स में ये नहीं है कि बारिश में अंदर बैठा है बाहर बारिश हो रही है तो प्रॉब्लम आ जाएगी, ऐसा नहीं है। उसमें गीला भी होना चाहिए और एक्सर्शन भी होनी चाहिए। वो गेटिंग, पहले गेटिंग हीटेड है देन वेट, देन वो रस उसमें आएगा। सो जो डलका मारा थी उसमें जो मौसम ठंडा हो गया वो भी इफेक्ट करेगा, बारिश होगी गेटिंग वेट वो भी इफेक्ट करेगा इसको, पैर गीले हो गए, जूते गीले थे, जुराबे गीली थी, वो भी इफेक्ट करेगा। पर इसको जो नमी हवा में भी है वो भी तंग करने वाली है। सो डैम्पनेस इसकी हर जगह पर आएगी। अब हम एक बार देखते हैं हेड से लेके फीट तक। जैसे मेंटल में भी आप देखोगे, mental dullness during for example dampness, अगर आप पढ़ना इसमें आपको उसमें मिल जाएंगी। Even headache during dampness, right, ear ache, कान में दर्द हो जाना, स्टिचिंग पेन होती है, स्पेशली राइट ईयर का अगर कटार आ रहा है, राइट ईयर का कटार आ रहा है, तो ये इसकी स्पेसिफिक रेमेडी आ जाती है, natrum sulph. Stitching pain in the dullness, facial neuralgia, trigeminal neuralgia, उस कंडीशन में भी डैम्पनेस के कारण अगर हो रहा है तो this is the remedy. Toothache, right, teeth आ गए, टूथेक, टूथेक में भी अगर इसकी स्पेसिफिसिटी है कोल्ड से एमेलियोरेशन, दांत में दर्द है तो नॉर्मली क्या ठंडा बहुत पेन करता है, आप कुछ ठंडा पानी पी लो आपकी जान निकल जाएगी अगर दांत का दर्द है, पर इसको आराम मिलता है उससे। Other remedy pulsatilla and coffea, key note symptom है उनकी, उसको ठंडे से आराम मिलेगा, मुंह में ठंडा पानी डाल लेगा और उसको आराम मिलेगा, ये उसका स्पेसिफिक है। स्टमक पेन होएगी तो फिर वो डैम्पनेस से एग्रेवेटेड है, देखना। अबडोमन में जाओगे वो डैम्पनेस से एग्रेवेटेड है, फिर नीचे इंटेस्टाइन में जाओ तो डायरिया वहां से आएगा, फिर रेस्पिरेशन में जाओ कफ डैम्पनेस से आएगी, right. Operation of oppression of chest from dampness, chest pain from dampness, rheumatic pain from dampness, right, even sciatica from dampness वहां भी आ जाएगा, अस्थमा फ्रॉम डैम्पनेस वहां पर भी आ जाएगा, राइट। तो ये सारी के सारे ये अगर ये सिम्टम्स हैं ये डैम्पनेस से इफेक्ट होते हैं, तो ये, ये याद रखने वाली चीज है सारी की सारी, राइट, कि इस रेमेडी में कुछ भी आएगा तो डैम्पनेस सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इंजरीज हम पढ़ते ही हैं, इस इंजरीज कि chronic effect of all the injury specially head, इसकी रेमेडी है। अगर हेड इंजरी के बाद कन्वर्जन हो गई, यही दवाई है, राइट। अगर इंसेनिटी हो गई, यही दवाई है। अगर सैडनेस आ गई, यही दवाई है। अगर वर्टाइगो आ गया, यही है। अगर हेडेक हो गया तो ये। और सिर्फ यहाँ तक नहीं है, देखो दूसरी चीज की है, अगर पेल्विक ऑर्गन में भी इंजरी हो गई, आप जाके देखना नॉर्मली हम बेलिस पर देते हैं, पर इक्वल नंबर में रखा हुआ है और एडिशन भी नर की है रिपर्टरी में, तो आप देखा करो उसको कि ये एडिशन किसकी है, किस किस materia medica से लिया गया है, ये किस ऑथर से लिया गया, नर की एडिशन है। पेल्विक ऑर्गन की इंजरी ये भी इसकी है। Even spinal injury, right, spinal injury के बाद अगर सियाटिका हो जाए तो Natrum Sulph वहाँ पर इंडिकेटेड है। और यहाँ तक इसका एक कीनोट है, आप देखना इसको नोट कर लेना कि स्पाइनल इंजरी कॉजिंग अस्थमा, ये उसकी रेमेडी है। Spinal injury causing asthma, only दो two remedies are there, natrum sulph and hypericum, ये दो रेमेडीज। ऐसे ही आपको मिलेगा chronic, chronic long spinal injuries ऐसे करके उसमें इग्निशिया पड़ी हुई है सिर्फ रेमेडी पाठक में। सो, ये आपको पता होनी चाहिए। तो ये दो चीजें इसमें हमेशा कांस्टेंट रहने वाली हैं, एक डैम्पनेस, दूसरी इसकी इंजरी, ये आपने कभी नहीं भूलनी है इस कंडीशन में। यहाँ तक क्लियर है?
सर डैम्पनेस और इंजरी दोनों चीजें मिलेंगी कि एक भी मिलेगी तो भी हम सोच सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, देखो इसको हमेशा याद रख लो, कभी भी नेगेटिव मैचिंग नहीं करनी कि अगर डैम्पनेस इफेक्ट कर रहा है तो हम उसको करें चोट लगी कि नहीं लगी कभी, अब नहीं लगी लगवा थोड़ी ना देनी उसके, ऐसा नहीं है। कभी भी अगर दोनों नहीं मिलते कोई प्रॉब्लम नहीं है, डैम्पनेस होनी चाहिए और डैम्पनेस की इंटेंसिटी गुड होनी चाहिए। सो सिम्टम तभी क्वालिफाई करता है अगर वो सिम्टम स्ट्रांग है, स्ट्रेंज है, पिक्यूलियर है। अगर लाइट है, हाँ कभी कभी बारिश में मुझे प्रॉब्लम आती है, ये सिम्टम नहीं है, अब ये Natrum Sulph का सिम्टम नहीं है, वो मोस्ट ऑफ द टाइम आएगा, तो आप कह लो 90 टू 95% वो इफेक्ट होएगा, राइट। ये भी मैं बचा के कह रहा हूं, अगर Natrum Sulph है तो 100% इफेक्ट होएगा, राइट। पर ये सिम्टम होना बहुत जरूरी है और सिम्टम उसी इंटेंसिटी में होना जरूरी है। अगर उस इंटेंसिटी में नहीं है, देखो the core of the remedy should match with the core of the patient. ऐसा नहीं होना चाहिए कि for example core of the patient is matching with the periphery of the remedy. जैसे Natrum Sulph में कुछ ऐसी चीज हो सकती है जो बस उसमें है पर स्ट्रांग नहीं है, पर हम कह रहे हैं हाँ ये भी है इसलिए Natrum Sulph दे सकते हैं। No, the centre of the remedy should match with the centre of the patient.
तो जब Natrum Sulph की प्रिस्क्रिप्शन आएगी तो ये सेंटर में रहने वाला है, तो ये सिम्टम स्ट्रांग होएगा, अंदर बैठे हुए उसको चेंज, जो चेंज ऑफ वेदर है उसमें ही प्रॉब्लम आ जाएगी। जैसे ही ह्यूमिडिटी आएगी Natrum sulp को मुश्किल होने वाली है, एस्थमेटिक और ब्रीदिंग प्रॉब्लम इसको स्टार्ट हो जाएगी, राइट। तो ये अलग भी हो सकता है, दोनों इकट्ठे भी हो सकते हैं। हो सकता है उसको चोट लगने के बाद स्टार्ट हुआ है, जैसे हमने देखा कि स्पाइनल इंजरी के बाद अस्थमा हो जाए, तो वहां पर हो सकता है कि दोनों सिम्टम आपको मिल जाए उसके। तो पर आपको इफेक्टेड मिलेगा। अगर वो नहीं मिलेगा तो क्या मिलेगा, मैं वो फिश नहीं खा सकता, मैं कुकुम्बर नहीं खा सकता, अगर मैं खरबूजा खा लूं या तरबूज खा लूं मेरा पेट खराब हो जाता है, राइट। आपको ये सिम्टम्स मिलेंगे। आपको हमेशा इंडिकेशन, उसकी बॉडी इंडिकेट करेगी कि ये पानी को रेजिस्ट कर रही है, इसको पानी नहीं चाहिए, वाटर नहीं चाहिए इसको, राइट। ये याद रखना आपने। Am I clear?
Yes sir.
उसके बाद आएंगे इसके keynotes. अब देखो keynotes क्या है इसके, keynotes भी इसके अराउंड ही रिवॉल्व करेंगे। देखो इसकी एक एक करके उठा लो, इसके keynotes, एक एक एरिया उठा लो, मतलब ऐसे सबसे ऊपर स्किन है सपोज। स्किन का आपको याद रखना चाहिए कि एवरी स्प्रिंग प्रॉब्लम आएगी इसको, एवरी स्प्रिंग इसको मुश्किल आएगी। अदर रेमेडीज स्प्रिंग में लैकेसिस हमें मालूम है, हमें सोराइनम पता है, हमें सीपिया पता है, हमें सल्फर पता है, हमें सार्सप्रेला पता है कि उनमें ये प्रॉब्लम आती है स्प्रिंग में, पर इसमें सारी आएगी ओवरऑल स्किन के ऊपर। एवरी स्प्रिंग इसको इरप्शंस हो जाएंगे, तो आपने इसको पिक करना है इस चीज को। रूब्रिक देखोगे ना, chest eruption spring, every spring, दो रेमेडीज है उसमें एक ही है Natrum Sulph. ऐसे ही वॉट्स स्किन की अगर बात करें, warts all over the body अगर रूब्रिक देखोगे, बोरिक की एडिशन है, सिर्फ एक रेमेडी है, ये वाली रेमेडी है, राइट। जॉन्डिस मैंने आपको बता ही दिया कि जॉन्डिस आफ्टर एंगर स्किन पीली हो जाएगी। सो इसकी जो स्किन का कलर है वो वैसे भी नेचुरली भी येलो होता है, क्योंकि इसका जो, जो वो है कॉन्स्टिट्यूशन है वो बिलियस है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट आ जाएगा। उसके बाद हम चले माइंड। माइंड में क्या इसका कीनोट है कि इसमें बहुत ज्यादा एंग्जाइटी है, पर एंग्जाइटी के साथ हमें सिम्टम जो पिक्यूलियर मिलता है वो क्या है, एंग्जाइटी ब्रेकफास्ट करने पर बेटर हो जाती है, ये, ये याद रखने वाला है उसमें। उसके बाद आ गया नोज, तो नोज में इसमें क्या आएगी, ब्लीडिंग होती है नोज की, ब्लीडिंग ड्यूरिंग मेंसेस, ये याद रखने वाले, नॉट इंस्टेड ऑफ मेंसेस जैसा पल्स और ब्राइनिया में होता है, it is during menses, menses के टाइम। उसके बाद टीथ, तो टीथ जैसे मैंने आपको बताया ये हॉट ड्रिंक्स इसको एग्रावेट करेंगे, ठंडा इसको आराम देगा, राइट, कॉफी एंड पल्सेटिला की जगह। पर इसमें अगर आप एलन पढ़ोगे, एलन में आपको टी एफ एलन में ही मिलेगा कि इसकी जो दांत की दर्द है ना वो रात को होती है दो बजे, कि दो बजे के बाद एकदम से सडन पेन स्टार्ट हो जाएगी, वेक करेगी इसको, पेन इसकी आंख खोलेगी। ऐसे ही इसको हेडेक भी जगाता है और इसकी दांत की दर्द भी इसको जगाती है। तो वहां पर ये सिंगल रेमेडी है एलन के एडिशन के साथ, राइट। उसके बाद इसका हेडेक, हेडेक की बहुत सुंदर सुंदर पिकुलैरिटीज हैं जो याद रखने वाली हैं इसमें, स्पेशली सलाइवेशन विद हेडेक बहुत गुड सिम्टम है ये। ये पेशेंट स्पिट ही करता रहेगा जब इसको हेडेक की फेज होएगी। अब ये सिम्टम कहाँ यूज होएगा? अगर उसकी सलाइवेशन जर्नली है हर हर टाइम तो ये सिम्टम नहीं है। अगर सिर्फ हेडेक के टाइम आता तो ये सिम्टम है, राइट। तो सलाइवेशन विद हेडेक इसका मेन सिम्टम है ये। और दूसरी रेमेडी एपिफिगस है जो स्पिट ही करती रहती है बार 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 अगर हेडेक हो रहा है। तो sometime this can be a guiding symptom आपका, आपको नहीं समझ आ रही ओवरऑल केस की, सडनली ये सिम्टम सामने आया और सारा केस ओपन हो गया, राइट। तो ये सिम्टम्स के बारे में पता होना, और जब हम पेशेंट को प्रोब करते हैं उसको हर छोटी छोटी चीज प्रोब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो salivation with headache, right. So mouth में जाके देखना आप, स्पिटिंग कॉन्स्टेंटली विद हेडेक आपको मिल जाएगा। और हेडेक कैसे होने वाला है? बिलियस है तो बाइल की वॉमिटिंग होएगी हेडेक में, राइट। और जो करेक्टरिस्टिक सिम्टम इसका है कि पर्सपिरेशन विद हेडेक, एक सलाइवेशन एक पर्सपिरेशन, दोनों की ओवर प्रोडक्शन हो रही है इस कंडीशन में, तो आपको मिलेगा। एक और अनकॉमन है वो विथॉल्कस की एडिशन है कि इसको हेडेक के बाद खट्टे खट्टा खाने का मन करता है बहुत ज्यादा, ये चीजें याद रखने वाली, राइट। तो ये इसका की नोट सिम्टम है। उसके बाद आता है, आप लेके चलो जो की नोट इसका वर्टाइगो। वर्टाइगो में क्या रहता है इसका? वर्टाइगो में इसका देखो चक्कर बहुत स्ट्रेंज है। जब इसको चक्कर आते हैं और इसको पसीना आ जाए ये चक्कर बेटर हो जाएंगे। सो अगर आप रूब्रिक में देखोगे वर्टाइगो पर्सपिरेशन एमेलियोरेट, उन्होंने लिखा है जर्नल पर्सपिरेशन एमेलियोरेट, पर अगर आप materia medica देखोगे तो उसमें क्या लिखा हुआ है कि vertigo basically perspiration on head ameliorate, सिर के ऊपर जब पसीना आ जाएगा तो इसको आराम मिलता है इसको, राइट। उसके बाद जो कीनोट आप देख सकते हो इसके टंग, टंग हमने डिस्कस करी ली, ग्रीनिश होएगी, ब्राउनिश होएगी, थिकली कोटेड होएगी पायरोजिनम के जैसे, बिटर होएगी ये, राइट। ब्लिस्टर्स होएंगे टंग के ऊपर और माउथ के ऊपर भी। माउथ कैसे होने वाला है? म्यूकस होएगा और स्लिमी होएगा, टेस्ट बिटर होएगा। ये सारे साइकोसिस के सिम्टम है। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो कि ये इसकी ऐसी प्रॉब्लम है तो इसको ऐसे माइंड में रखना है हमने ओवरऑल, राइट। अदर इसका एक कीनोट बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, इसकी थर्स्ट, थर्स्ट होती है इसकी आइस कोल्ड वाटर के लिए, राइट। वैसे पेशेंट ये इतना थर्स्टी नहीं है, पर इसकी थर्स्ट स्पेसिफिकली को आइस कोल्ड वाटर के लिए। पेशेंट बेसिकली ये हॉट रहने वाला है, राइट। इवन थर्स्ट इसको रात को भी जगाती है, राइट। इसको रात को जगाती है थर्स्ट। ये रूब्रिक भी होएगा इसका, देखना आप, थर्स्ट वेकिंग एट नाइट या वेक्ड बाय थर्स्ट ऐसे करके होएगा। आप एक बार सर्च करके डालना, ग्रुप में डालना, नहीं तो मैं डालूंगा। और इसका एक कीनोट बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें ईचिंग होती है टोज पे, जैसे ही रात को जाके ये सॉक्स उतारेगा, तो इसकी टोस पे बहुत खारिश होएगी, जिसका की नोट सिम्टम है। इसको ध्यान से ध्यान, ध्यान से देखना, itching of the toes in the evening when undressing. तो वहां पर ये एक तरह की इंडिकेशन है इस रेमेडी की, Natrum Sulph की इंडिकेशन है। क्या बंद हो गया ना इसमें। हम्म। अच्छा, एक और की नोट है पाठक में, ये होएगा वॉइस हॉर्सनेस विद लिकोरिया। इसको लिख लो, इसको आप, वॉइस हॉर्सनेस विद लिकोरिया, ये इसका सिम्टम है। अदर की नोट हमने निमोनिया हमने डिस्कस कर लिया, राइट, ब्राइनिया और Natrum Sulph का हमने वो फर्क देख लिया, सब कुछ देख लिया। अदर इसका की नोट जो इंपॉर्टेंट है that is constipation, right. अब इसकी कॉन्स्टिपेशन का पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कॉन्स्टिपेशन होगी कैसे? जब कॉन्स्टिपेशन होएगी, क्योंकि ये बिलियस रेमेडी है तो कॉन्स्टिपेशन इसको एग्रावेट करने वाली है बहुत ज्यादा, तो इसको चक्कर आएंगे कॉन्स्टिपेशन के साथ, इसको हेडेक होएगी कॉन्स्टिपेशन के साथ, राइट। इसके रेक्टम में कांस्टेंट पेन होएगी, राइट। सिर्फ फ्लैटस पास होता रहेगा, स्टूल पास नहीं होएगा, और वो कलेक्ट होता रहेगा और कॉन्स्टिपेशन बढ़ती रहेगी। रेस्पिरेशन भी डिफिकल्ट हो जाएगी। अब जाके इसके रूब्रिक्स देखना, आपको सभी मिलेंगे। Vertigo constipation during headache, headache with constipation मिल सकता है आपको। फिर उसके बाद rectum constant urging only for flatus, flatus सिर्फ पास होता रहेगा, right? Respiration difficult during before stool. अब ये सारी कंडीशन, अब ये जब सारी अनईजीनेस में रहता है, जब स्टूल पास होएगा he will be very happy. तो इसलिए इसमें स्टेट क्या आती है, चीयरफुल आफ्टर स्टूल, खुश होएगा स्टूल के बाद, चीयरफुल आफ्टर स्टूल आएगा, breath after stool, vivaciousness stool after, even confusion during stool ameliorate. अब देखना क्योंकि ये कंफ्यूज रेमेडी है, तो रूब्रिक देखो आप जाके, कंफ्यूजन ड्यूरिंग स्टूल अमेलियोरेट। सिर्फ कंफ्यूजन क्या है, ड्यूरिंग स्टूल अमेलियोरेट है, ये नहीं है कि स्टूल के बाद ठीक हो गया। ऐसा क्यों है देखो, क्योंकि जैसे ही ये स्टूल पास होने के बाद जो खुश हो जाएगा, इसकी अल्टरनेशन आती है तभी, अब मेरे को पता नहीं दोबारा से आएगा कि नहीं आएगा, तो इसमें इरिटेशन स्टार्ट हो जाती है तभी। इसलिए इसमें रूब्रिक भी है, चीयरफुलनेस अल्टरनेटिंग विद इरिटेबिलिटी, आपको ये उसमें मिलेगा। यहाँ पर मैं एक चीज ऐड करना चाहता हूँ। नॉर्मली हम क्या पढ़ते हैं कि कलकेरिया कार्ब खुश रहता है कॉन्स्टिपेटेड, यही पढ़ते हैं ना कि कलकेरिया कार्ब खुश रहता है, Natrum Sulph क्या है, चीयरफुल आफ्टर स्टूल। पर जाके रूब्रिक देखना आप, अगर आप रूब्रिक देखोगे cheerful stool after calcarea carb two marks में पड़ी हुई है यहाँ पर बोरेक्स के साथ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फिक्स इमेजेस नहीं बनानी है। ऐसे ही फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं बहुत ज्यादा पसीना आता है कलकेरिया कार्ब को, पर calcarea carb is in only few remedies, चार पांच remedies in the materia medica जिसमें है sweat, skin dry, inability to sweat even on exercise, exercise करने पे भी पसीना ना आना, ये उसमें कलकेरिया कार्ब में पड़ा हुआ है। So this is very important. Fixity नहीं बनानी है कभी किसी भी चीज को लेके, ना ही मेंटल इमेज ना ही दूसरी। तो इसमें बाद में एंजाइटी आ जाएगी, सो एंजाइटी स्टूल आफ्टर इसमें आ जाएगा। तो अगर देखोगे Natrum Sulph पड़ी हुई है कि उसके बाद स्टूल की एंजाइटी हो जाती है। सो पहले भी फ्रस्ट्रेशन, बाद में भी, बस थोड़ी देर के लिए उसका मूड ठीक हो जाएगा आफ्टर स्टूल। तो ये इसका बेसिक की नोट है इस रेमेडी के लिए, राइट, जो आपने याद रखना है। और जो एक चीज रहेगी डायरिया, डायरिया, डायरिया हमने डिस्कस कर लिया बिलियस में सारा का सारा। वैसे ही फ्लैचुलेंट होने वाला है, रंबलिंग होने वाली है। मॉर्निंग पेशेंट जैसे ही उठेगा, अब यहाँ पर इसकी डिफरेंशिएशन है, सल्फर का पार्ट है तो सल्फर का सिम्टम आएगा इसमें। सल्फर में क्या है, अर्जिंग भगाती है उसको, एलोज और सल्फर में अर्जिंग होएगी, वो उसको भगाती है डायरिया के लिए कि फटाफट स्टूल के लिए जा। पर यहाँ पर क्या है, अगर पेशेंट उठ भी गया, जब तक वो हिलेगा नहीं, यहाँ पर ये ब्राइनिया के साथ मैच करती है फिर दोबारा से कि जब तक वो हिलेगा नहीं तो उसको स्टूल के लिए अर्जिंग नहीं होगी। तो इसका ये की नोट सिम्टम है जो याद रखने वाला है। और की नोट रह गया, सपोज अस्थमा का भी हमने डिस्कस कर लिया कि अस्थमा आफ्टर स्पाइनल इंजरीज या asthma after every fresh of cold, उसमें ये आएगा। पर हाँ, इसका अस्थमा का रिलेशन विद डायरिया भी है। So asthma followed by diarrhoea इसका मेन सिम्टम है। और वो मैंने आपको बताया है कि अस्थमा साइकोटिक रहेगा, पर इसके अस्थमा के साथ स्नीजिंग, हे फीवर, कोराइजा, ये सिम्टम्स होंगे। सो जब साथ हैं तो Natrum Sulph, देखो हम कह देते हैं थेरेपेटिक कोई प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, की नोट प्रिस्क्राइब करता है, कई बार वो कॉन्स्टिट्यूशन होता है। इसमें क्या होएगा देखो कि जब अस्थमा का अटैक आएगा साथ में कोराइजा आएगा, मगर सपोज किसी पेशेंट को कोराइजा ही रही जा रहा है, रही जा रहा है, रही जा रहा है, और वो कोई भी होम्योपैथिक मेडिसिन ले रहा है, चाहे आयुर्वेदिक चाहे एलोपैथिक, और वो खा खा के उसने अपने डिस्चार्जेस को सप्रेस कर दिया, देन जो रेमेडी आएगी वो साइलिशिया आएगी। अब जाके पाठक में रूब्रिक देखना, कोराइजा लीड टू अस्थमा ऐसे करके रूब्रिक आपको मिलेगा, उसमें silicea is the only remedy. तो यहाँ पर आप फिजिकल लेवल पर भी डिफरेंशिएट कर सकते हो, अनकॉमन में जा सकते हो। यहाँ पर अब किसी को कोई डाउट
सर आपने बोला था अस्थमा आफ्टर स्पाइनल इंजरी, उसके बाद क्या बोला था आपने?
क्लियर है?
अस्थमा।
हेलो,
हेलो।
हेलो, क्लियर है? कोई है?
सर ये अस्थमा कोराइजा का जो आपने सिलीशिया से कंपेयर किया, एक बार बता दो प्लीज दोबारा।
Am I clear? Hello hello. लगता कोई नहीं सुनता पिया। चलो अब जाते हैं इसके नेक्स्ट और फाइनल पार्ट में। अब इस जे पार्ट जो है, अब बाकी तो आपने सुन लिया, पता नहीं ध्यान से सुना है कि नहीं सुना, इसको सुन लेना बड़े ध्यान से, क्योंकि इसमें बहुत कुछ आ जाएगा, बहुत कुछ छोटी छोटी चीजें आपको समझ आने में हेल्प करेगी इसकी ओवरऑल।
तो चैट बॉक्स में है डाउट।
जैसे मैंने आपको बोला कि उसकी कोई भी जो नेचुरल प्रॉपर्टीज हैं, राइट, उनको समझना बहुत जरूरी है।
चैट बॉक्स में डाउट है।
अब देखो इसकी नेचुरल प्रॉपर्टीज क्या हैं, बताओ एनीबडी। क्या क्या नेचुरल है इसकी, इसके एलिमेंट के करेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या हैं? किसी ने ट्राई की है देखने के लिए?
सर नेट्रम कंपाउंड बनाएगा किसी ना किसी के साथ।
बोलना, लिखना मत, मेरे से पढ़ा नहीं जा रहा। हाँ, मैं स्ट्रेन आ रहा है।
सर नेट्रम कंपाउंड बनाएगा किसी ना किसी के साथ, अकेला नहीं रहेगा।
एक को नहीं सुन रहा, क्या हो रहा है?
सर ये भी कहते हैं कि नेट्रम की आइडेंटिटी नहीं है।
हेलो, अरे कोई बोलो एक बार, मुझे लगता है मेरी ऑडियो में प्रॉब्लम है कि आपकी प्रॉब्लम है।
सर आपको आवाज आ रही है?
एक मिनट मैं इसकी सेटिंग्स में देखता हूँ, रुको, होल्ड करो।
Sound through input output, Bluetooth input volume. अब बोलना कोई। चलो इसको फिनिश करते हैं फिर रिस्टार्ट करते हैं, अभी बीच में रिस्टार्ट नहीं करते। नहीं रिस्टार्ट कर ही लेते हैं, बेटर रहेगा। मैं इसको ना रिस्टार्ट कर रहा हूँ, सभी दोबारा से ज्वाइन करना।